एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक है जिसका नाम है LIGO। LIGO का पूरा नाम है laser interferometer gravitational wave observatory. ये ऐसा टॉपिक है जिसमें बहुत तेरे क्वेश्चंस पूछे गए हैं और ये टॉपिक एक एवरग्रीन टॉपिक है जो हमेशा के लिए महत्वपूर्ण है। इस टॉपिक को आप मेरी बुक में, जो मेरी किताब आती है, उसमें आप पार्टिकल फिजिक्स के अंदर पा सकते हैं। इस पूरे डिटेक्टर के माध्यम से हम गुरुत्वाकर्षण तरंग यानी ग्रेविटेशनल वेव को जानने की कोशिश करते हैं। आइए सारे के सारे टॉपिक्स पे हम यहाँ चर्चा करेंगे और ये मेरा लेसन नंबर 118 है। This is connecting of the science and tech और उम्मीद करता हूँ आप इसके पीछे से लगातार सारे लेसन सुनते आ रहे हैं, देखते आ रहे हैं। मेरा नाम डॉक्टर Ravi Agrahari और आप मुझे Unacademy के ऑनलाइन platform पे सुन रहे हैं। मेरी एक संस्था है पूर्वांचल है इसके नाम से, from where I am director at Gorakhpur and providing the face-to-face classes. From last 18 years, I am taking classes for civil service examination. Thousand plus selection happen. मेरी दो किताबें पब्लिश होती हैं, तो दोनों ही दोनों मैकग्रा हिल पर आती हैं, एक science and tech है, दूसरा environment. Is highly recommend book to all of you, इसे पढ़ना ना भूलें। मेरा टेलीग्राम चैनल है जहां पर आप मेरे सारे के सारे पीडीएफ, मेरे सारे के सारे वीडियो लिंक्स दे सकते हैं, स्क्रीन पे देख सकते हैं। मेरा Unacademy प्रोफाइल भी स्क्रीन पर आप देख सकते हैं, जहां पर आपको मेरी सारी प्लस की क्लासेस, प्लस के अलावा स्पेशल क्लासेस भी मिल जाती हैं। So I will suggest to all of you, आप मुझे यहाँ फॉलो ज़रूर कर लें, जो कि आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होगा। बहुत सारे कोर्सेज आपको मैं ही लेकर आता हूँ और यहीं आपको लाइव लेसन्स में मिलता हूँ। मेरा कोड RAVIUPSC है। जब भी आप किसी कोर्स को ज्वाइन करें, Ravi UPSC course को यूज, कोड को यूज़ करने पर आपको अतिरिक्त फीस में डिस्काउंट भी मिल जाता है। Why Unacademy is the best choice for all of you. यहाँ पर बहुत सारे एजुकेटर्स के ऑप्शन मिल जाते हैं, फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ कोर्सेज मिल जाती हैं, अनलिमिटेड व्यूज लेक्चर्स के मिल जाते हैं, लाइव मेंटरशिप मिल जाती है। 178 प्लस टॉपर्स 2021 में Unacademy की मदद से सफल हो चुके हैं। इंडिया के बेस्ट एजुकेटर्स UPSC CSE की क्लास लेते हुए आपको Unacademy पर मिल जाएंगे। So it is great opportunity to connect all of them on Unacademy in the live lessons. UPSC CSE के जीएस Subscription में आप प्लस या आइकॉनिक कोई भी कोर्स लेना चाहते हैं, इनमें से डिफरेंट ईएमआई फैसिलिटी पर आपको कोर्सेज दिए जाते हैं और इनको ज्वाइन करने के लिए Ravi UPSC code को यूज़ करें और आपको फीस में डिस्काउंट भी एक्स्ट्रा 10% तक दे दिया जाएगा Ravi UPSC code को यूज़ करने पे। आइए बात करते हैं science and technology पे जुड़ा हुआ topic LIGO detector working. LIGO detector working बहुत इंटरेस्टिंग टॉपिक है, काफ़ी बड़ा टॉपिक है। और एक बात और बता दूं कि LIGO का एक्चुअल पूरा नाम है laser interferometer gravitational wave observatory. ये एक एवरग्रीन टॉपिक है और यह हमेशा के लिए इंपॉर्टेंट है। इसको आप करंट से मत जोड़िए, इसको हमेशा के लिए एवरग्रीन टॉपिक जोड़िएगा। कम से कम 2 से 3 बार क्वेश्चंस आपके पेपर में LIGO detector या इससे जुड़े हुए कंसेप्ट ग्रेविटेशनल वेव्स पर पूछे जा चुके हैं। LIGO का पूरा नाम है laser interferometer gravitational wave observatory.
ये एक ऐसा ऑब्जर्वेटरी, एक ऐसी वेधशाला है जिसकी मदद से हम लोग गुरुत्वाकर्षण तरंगों को जानने का प्रयास करेंगे, ग्रेविटेशनल वेव को समझने की कोशिश करेंगे। और ये पूरा का पूरा जो ग्रेविटेशनल वेव होता है ये कहीं ना कहीं एक कॉस्मिक ओरिजिन है जो ब्रह्मांड में उत्पन्न होता है। और ये आज नहीं, जब से ब्रह्मांड की ओरिजिन हुई है बिग बैंग के बाद, तब से लेकर आज तक ब्रह्मांड में कई बार ऐसी घटनाएं हुई हैं जिससे ग्रेविटेशनल वेव्स उत्पन्न हुए हैं। इन्हीं ग्रेविटेशनल वेव ऑब्जर्वेटरी की मदद से इन ग्रेविटेशनल वेव का अध्ययन कर हम ब्रह्मांड की उन गुत्थियों को समझाने का प्रयास कर सकते हैं, सुलझाने का प्रयास कर सकते हैं। लीगो एक्चुअल में है क्या? लीगो में एक्चुअल में हम एक लेजर इंटरफेरोमेट्री का यूज करते हैं और ये लेजर इंटरफेरोमेट्री जो होती है यही उसकी मेन तकनीकी है लीगो के अंदर जो कि काम करती है। यहाँ पर हम करते क्या हैं, यहाँ पर हम दो वेव्स को लेते हैं, उनकी एनर्जी को एक दूसरे के साथ मिलाते हैं, ओवरलैप करते हैं और उनमें होने वाले जो व्यतिकरण या इंटरफेरेंस जिसको आप कहते हैं उसको समझने का प्रयास करते हैं। कैसे करते हैं मैं आपको एक्सपेरिमेंट में भी ले चलूंगा, रुकिए, धीरे धीरे रुकिए, अभी हम चीज़ों को मैं आपको समझाता हूँ। कुछ चीज़ें और बता दूं, यहाँ पर जो स्पेसिफिक दो वेव्स को हम यूज़ करते हैं, कैसे करते हैं मैं आपको दिखाऊंगा। उसके कुछ इंटरफेरेंस रिजल्ट्स भी आते हैं किसी तीसरे वेव की मदद से, और वो तीसरा वेव ही एक्चुअल में जो होता है वो ग्रेविटेशनल वेव होता है जो हम यहाँ पर डिटेक्ट करने की कोशिश करेंगे। जो तीसरे वेव की वजह से यहाँ पर जो शेप और साइज और पैटर्न में जो चेंजेस होता है, इन दो जो वेव्स होते हैं जिनको हम लीगो के अंदर भेजते हैं, इनके अंदर जो चेंजेस होता है वो तीसरे वेव की वजह से होता है, और वो तीसरा वेव ही जो होता है वो गुरुत्वाकर्षण तरंगे जिसे हम कहते हैं। ये कैसी चीज़ें होती हैं, कैसे दो वेव्स कंबाइन करते हैं, सुपरपोजिशन कैसे होता है, सारी चीज़ों को मैं आपको समझाता हूँ। इंटरफेरोमेट्री पूरी तरह से एक सुपरपोजिशन के सिद्धांत पर आधारित है। इंटरफेरोमेट्री में होता क्या, एक ऐसा इंस्ट्रूमेंट होता है एक्चुअल में जो लीगो के अंदर यूज किया जाता है, जो दो डिफरेंट बीम्स को सेपरेट करने की कोशिश करता है। रिफ्लेक्शन के बाद ये सारे के सारे बीम्स जब एक दूसरे की तरफ आते हैं तो उनका जो इंटरफेरेंस प्रोड्यूस होता है, जिसकी वजह से उनके वेवलेंथ, उनके रिफ्लेक्शन, उनमें एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंसेस, इन सारी चीज़ों की गणना करने की कोशिश करता है इंटरफेरोमेट्री। अभी भी मैं आपको कह रहा हूँ चीज़ें अभी से आपको एक प्रैक्टिकल, एक थियरी की तरह समझ में आती होंगी, प्रैक्टिकल आपको आगे हो जाएगा, थोड़ा सा और टाइम दीजिएगा। ये आपको एक ligo detector का पिक्चर दिखाया जा रहा है जहां पर ये लगा हुआ है। देखो ligo detector एक्चुअल मैं बताऊं तो दो जगहों पर है और दोनों जगह पे एक ही तरह का लगा हुआ है। एक जैसे हैनफर्ड है, हैनफर्ड, हैनफर्ड पड़ता है आपको वाशिंगटन में, हैनफर्ड पड़ता है वाशिंगटन, वाशिंगटन में। और दूसरा होता है लिविंगस्टन जो पड़ता है लुसियाना में, लिविंगस्टन जो कि पड़ता है लुसियाना में। और ये दोनों के दोनों लिविंगस्टन, लुसियाना और हैनफर्ड, ये एक दूसरे से, मान लीजिए अमेरिका का एरिया है ये वाला, तो एक तरफ हैनफर्ड मिलेगा, एक तरफ लिविंगस्टन मिलेगा, और इन दोनों की डिस्टेंस तकरीबन तकरीबन तीन हज़ार कुछ किलोमीटर है।
अप्रॉक्स 3000 किलोमीटर डिस्टेंस, 3004 या 8 ऐसे कुछ किलोमीटर है, जो कि हैनफोर्ड और लिविंगस्टन के बीच की दूरी है। और दोनों जगह पे सेम तरह का एल शेप का डिटेक्टर यहाँ भी है, एल शेप का डिटेक्टर यहाँ भी। ये देखिए ना, एल शेप का डिटेक्टर आपको दिख रहा है, ये देखिए इस तरह से डिटेक्टर दिख रहा है। लीगो ऑब्जर्वेटरी है ये। और अगर ग्रेविटेशनल वेव है तो दोनों जगह पर सेम समय में गुरुत्वाकर्षण तरंगे जो होंगे, ग्रेविटेशनल वेव जो होंगे वो डिटेक्ट किए जाएंगे। और आई होप आपको पता होगा कि लीगो का जो तीसरा डिटेक्टर है वो भारत में हो रहा है, जो कि लीगो इंडिया के नाम से आप जानते हैं, हिंगोली डिस्ट्रिक्ट महाराष्ट्र। हमारे पार्लियामेंट में चीज़ें पास हो गई हैं, है ना। और आगे भविष्य में आपको एक ligo detector अमेरिका की मदद से, अमेरिका इंडिया कॉन्ट्रीब्यूशन से भारत के हिंगोली डिस्ट्रिक्ट में भी स्थापित आपको दिखेगा। ओके, अब देखिए अगर ग्रेविटेशनल वेव है तो याद रखिएगा ग्रेविटेशनल वेव को चेक करने के लिए हमेशा ध्यान रखिएगा एक समय में हर जगह पर ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्ट होगा, तभी ये कंफर्म होगा वो ग्रेविटेशनल वेव है। और ऐसा कहते हैं ग्रेविटेशनल वेव जो ब्रह्मांड में किसी कारण से जनित होते हैं वो पृथ्वी तक भी अगर आते हैं तो स्पीड ऑफ लाइट से आते हैं। ओके, और स्पीड ऑफ लाइट से अगर कोई चीज़ आती है 3 लाख किलोमीटर पर सेकंड में, तो पता चला मान लीजिए पृथ्वी है, जस्ट यहाँ पे एंटर किया और जस्ट यहाँ पे निकल गया, यानी विद इन अ सेकेंड के अंदर वो पृथ्वी के हर जगह पर जहाँ जहाँ ऑब्जर्वेटरी होगा हर जगह रिपोर्ट किया जाएगा। इसीलिए मैंने बोला ये ग्रेविटेशनल वेव है तो हर समय, मतलब एक ही समय में करीब करीब हर जगह पर डिटेक्टेड होगा, क्योंकि ग्रेविटेशनल वेव की जो स्पीड होती है वो स्पीड ऑफ लाइट होती है। कुछ चीज़ें बेसिक बेसिक कंसेप्ट भी मैं आपको समझाता जा रहा हूँ, ध्यान रखिएगा। अगर हम ligo detector की बैकग्राउंड पे जाएं, इसके इतिहास पे जाएं, तो United State National Science Foundation और एनएसएफ ने ही इसको पूरा सपोर्ट और फंडिंग किया है लीगो को 1979 में। वो अलग बात है कि 1994 में जो कंस्ट्रक्शन शुरू हुआ है वो हैनफोर्ड, वाशिंगटन और लिविंगस्टन लुसियाना में शुरुआत हुई है। इस एक्सपेरिमेंट को करते करते काफ़ी टाइम लग गया। ऐसा कहा जाता है एक्सपेरिमेंट फुली ऑपरेशनल 2002 में हुआ, लेकिन उस समय तक अभी तक किसी भी तरह का ग्रेविटेशनल वेव डिटेक्ट नहीं किया गया था। बाद में उसको बंद भी कर लिया गया था। धीरे धीरे उसमें कुछ और सेंसर्स और चीज़ों को इम्प्रूव करने की कोशिश की गई, जो मैं आपको चीज़ें बता रहा हूँ। 2009 में जाकर इसमें एनहांस लीगो बोला जाने लगा, उसमें काफ़ी चीज़ें अपग्रेड की गई। अभी तक 2009 तक ग्रेविटेशनल वेव नहीं डिटेक्ट किए गए थे, क्योंकि अभी तक ग्रेविटेशनल वेव ऑब्जर्वेटरी में इम्प्रूवमेंट चल रहे थे, स्टार्ट किया जा रहा था, कुछ कमियां हो रही थी, उन्हें और अपडेट कर रहे थे। 2010 तक ऐसा ही चलता रहा। पहली बार आपको बताऊं, अगर advance LIGO which was completed and introduce पूरी तरह से, वो 2014 में हुआ। और यहीं देखिए 2014-15 के आसपास जाकर सबसे पहले ग्रेविटेशनल वेव भी डिटेक्ट किया गया। और 2015 देखिए लिखा हुआ, ये शुरुआत थी जब सबसे पहले गुरुत्वाकर्षण तरंगों की पहचान की गई। दुनिया में सबसे पहले गुरुत्वाकर्षण तरंगों के बारे में बताने वाले जो साइंटिस्ट थे वो आइंस्टाइन थे। आइंस्टाइन ने अपने जनरल थियरी ऑफ रिलेटिविटी के समय, सामान्य सापेक्षता के सिद्धांत के समय ही इस चीज़ों के बारे में बता दिया था कि ब्रह्मांड में गुरुत्वाकर्षण तरंगें मौजूद हैं।
और इन्हीं गुरुत्वाकर्षण तरंगों के बारे में 1915 में आप देखिए आइंस्टाइन की जनरल थियरी ऑफ रिलेटिविटी आती है और 2015 में जाकर करीब करीब हम लोग हम लोग गुरुत्वाकर्षण तरंगों को ढूंढ रहे हैं, यानी 100 साल पहले उस व्यक्ति ने, उस महान वैज्ञानिक ने कैसे इन चीज़ों के बारे में गणना कर दी होगी, ये सोचने की बात है। कमाल का मैथमेटिक्स और फिजिक्स मतलब आइंस्टाइन का रहा होगा, जिसके बेसिस पर उन्होंने अपने मैथमेटिकल थ्योरम वगैरह से या फिजिक्स वगैरह की थ्योरम से इन्होंने चीज़ों के कंसेप्ट को प्रूव किया। इस तरीके से करके आपको बताऊं, एडवांस लीगो जो बनाया गया वहां पर जाकर देखिए सितंबर 2015 तक दो ब्लैक होल के मर्जर वाला ब्लैक होल जो ग्रेविटेशनल वेव था उसको डिटेक्ट किया गया, जो कि पेपर पब्लिश होते होते 2016 हो गया था, अनाउंसमेंट होते होते तक, प्रूव होते होते तक उसको 2016, क्योंकि जब कोई रिसर्च होता है तो उसके पेपर पब्लिश होते हैं, उसको बताया जाता है, इस तरह करते करते उसमें टाइम लग जाता है। ग्रेविटेशनल वेव एक्चुअल में है क्या? अगर ग्रेविटेशनल वेव के बारे में आप जानना चाहें तो एक रिपल्स है, एक रिपल्स है स्पेस टाइम में होने वाला, जो जो हाई वेलोसिटी के साथ आगे बढ़ता है। ओके, और ये तभी उत्पन्न होता है जब कोई बहुत बड़े साइज के जो ऑब्जेक्ट्स होते हैं उनके बीच कुछ ऐसी घटना होती है जिसके कारण, जैसे मान लो एक ब्लैक होल है और एक और ब्लैक होल है। अगर मैं आपको दो लड़कियों को ले लूँ, एक लड़की ये है, एक लड़की ये है, दो गर्ल्स हैं। आपने लड़कियों को एक खेल खेलते देखा होगा, दोनों एक दूसरे का हाथ पकड़ लेती हैं और ये दोनों एक दूसरे के चारों तरफ घूम रही होती हैं, है ना, जिसको क्लिंचिंग या कई कई तरह के नाम से जानते हैं, पंजाबी में इसे क्लिंकिंग कहते हैं या क्या कहते हैं। Okay, there is many terms are use, local local भाषा में बहुत सारे नाम है। राउंड एंड राउंड घूम रही होती है, जब राउंड एंड राउंड घूम रही होती हैं तो एक थक रही होती हैं, क्योंकि एक दूसरे को खींच रही होती हैं। एक समय ऐसा आता है जब दोनों भिड़ सकती हैं, लेकिन उससे पहले ही दोनों के पास दिमाग होता अपना हाथ छोड़ देती हैं। लेकिन अगर ये भिड़ जाती हैं तो इनसे एक तरंगे निकलती, इनके अट्रैक्शन के कारण वो तरंगे दूर तक निकलती। लेकिन तरंगे होती ही कहाँ, क्योंकि दो छोटे छोटे मास ऑफ द ऑब्जेक्ट है, लड़कियां हैं तो वेट कितना बहुत कम है, तो आप खुद ही सोच सकते हैं कि ये काफ़ी दूर तक ये तरंगे नहीं जाती, ठीक है। लेकिन वहीं पर अगर मान लो दो ब्लैक होल है, ब्लैक होल स्पेस में ब्रह्मांड में मौजूद ऐसी चीज़ें होती हैं जहाँ की गुरुत्व बहुत ज़्यादा होता है, द्रव्यमान बहुत ज़्यादा होता है, और दो दो ब्लैक होल एक दूसरे के संपर्क में आ जाते हैं और अट्रैक्शन में आ जाते हैं। और ब्रह्मांड में अगर दो बड़े पिंड एक दूसरे के अट्रैक्शन में आते हैं उसको हम ग्रेविटेशनल फोर्स कहते हैं। उसको हम क्या कहते हैं? ग्रेविटेशनल फोर्स। और पता है ग्रेविटेशनल फोर्स एक नेचुरल फोर्स है जो प्रकृति में मौजूद है। ये पूरा ब्रह्मांड जो है वो चार नेचुरल फोर्सेस से मिलकर बना है, जो मैं आपको बार बार क्लास में भी कहता हूँ। उनमें electromagnetic force, gravitational force, strong force और वीक फोर्स आते हैं। ग्रेविटेशनल फोर्स एक तरह का अट्रैक्शन फोर्स होते हैं। सपोज एक बॉडी ये है, एक बॉडी ये है, इन दोनों के बीच लगने वाला अट्रैक्शन फोर्स ग्रेविटेशनल फोर्स होता है, और दोनों एक दूसरे के चारों तरफ घूम रहे हैं, घूम रहे हैं, अट्रैक्शन आ गया, तो एक समय ऐसा आएगा जब भिड़ जाएंगे। ब्लैक होल का मास बहुत ज़्यादा होता है, ये जब मास ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से एक दूसरे के साथ घूमते घूमते थक कर और भिड़ जाएंगे, जैसे लड़कियां थक कर भिड़ गई थी, तो यहाँ पर मैसिव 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 वेव्स निकलता है। ये बड़ा साइज है तो काफ़ी मैसिव वेव्स निकलता है और ग्रेविटेशनल फोर्स की वजह से अट्रैक्शन में आई और भिड़ गई, इसलिए जो वेव्स निकला उसे बोलते हैं ग्रेविटेशनल वेव। यही ग्रेविटेशनल वेव होता है जब ब्रह्मांड में ऐसी घटनाएं होती हैं। और यही मान लीजिए पृथ्वी है और यही ग्रेविटेशनल वेव जब पृथ्वी से निकलता है तो यहाँ से और यहाँ से निकलने में उसको सिर्फ सिर्फ एक सेकेंड के अंदर ही वो इससे पार हो जाता है। तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिखाए हैं जिसके थ्रू ग्रेविटेशनल वेव को जान मिल मतलब मिला है, जिसमें आपको आपको समझाया जा सकता है condensation before the galaxy formation, black hole pair, neutron star, बहुत सारी घटनाओं से आज तक ग्रेविटेशनल वेव की पुष्टि हो चुकी है। तो ये मत सोचिएगा ग्रेविटेशनल वेव सिर्फ एक बार मिल चुके हैं, बीस से अधिक बार ग्रेविटेशनल वेव की जानकारी हो चुकी है। दुनिया में कुल छः लीगो ऑब्जर्वेटरीज न्यूज़ में रहते हैं, जिनमें से पांच ऐसे हैं जो ऑलरेडी बना लिए गए हैं और एक ऐसा है जो भारत में लीगो लीगो इंडिया जो हिंगोली डिस्ट्रिक्ट में है वो अभी कंस्ट्रक्शन फेज में है। यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश की गई है कि ये एक स्पेस टाइम है जो आइंस्टाइन ने बोला था, जनरल थ्योरी एक स्पेस है, ये टाइम है, टू एक्सेस। और यहाँ पर मान लीजिए इसको स्पेस टाइम को एक फैब्रिक समझिए, एक कपड़ा समझिए, एक रुमाल समझिए, एक चादर समझ जाइए। और उस चादर या फैब्रिक पर अगर आप कोई अलग अलग मास के ऑब्जेक्ट को रख देते हैं, जैसे यहाँ पर तीन डिफरेंट मास के बॉल को रखकर समझाया गया, जहाँ पर मास ज़्यादा होगा वहाँ पर बेंड ज़्यादा होगा, जहाँ पर मास ज़्यादा होगा वहाँ पर बेंड ज़्यादा होगा, जहाँ पर मास कम होगा वहाँ बेंड कम होगा, जहाँ मास सबसे कम होगा वहाँ बेंड सबसे कम। और इसी बेंडिंग की वजह से यहाँ पर नीचे क्या हो जाता है, जी आ जाता है। जी का मतलब होता है गुरुत्व आ जाता है। और अगल बगल कोई ऑब्जेक्ट है यहाँ और यहाँ, तो उस गुरुत्व के प्रभाव में आकर इसको चारों तरफ चक्कर लगाता है, इसे चारों तरफ चक्कर लगाता है। तो यही है गुरुत्व, इसको ध्यान रखिएगा। और ये इसको हम बोलते हैं this is the what, this is the Z axis. तो जितना मास होगा अगल बगल की चीज़ों का उतना ही अट्रैक्शन होगा। एक सिंपल भाषा में बताऊं तो मान लीजिए सन है और इधर अगल बगल क्या है, ये आपके अदर अदर प्लैनेट्स हैं जो हमारे सोलर सिस्टम है। सन का मास सबसे ज़्यादा है तो कपड़ा जो है वो सबसे ज़्यादा झुका हुआ और बाकी सारे के सारे जो ऑब्जेक्ट्स हैं वो सन के अट्रैक्शन में है और इसीलिए हमारा पृथ्वी और मंगल ये सब सूर्य के चारों तरफ चक्कर लगा रहा है। यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें और बता दूँ, ये स्ट्रॉन्गेस्ट वेव्स वगैरह जो होते हैं, जो ग्रेविटेशनल वेव होते हैं, वो स्पेस टाइम में डिटेक्ट किए जा सकते हैं। इनको इनको मेज़र करने के लिए हम करते क्या हैं, बहुत ही आसान सी चीज़ें हैं, जो ऑब्जर्वेटरीज है मैं वहाँ की तरफ लिए चलता हूँ। यहाँ पर आपको समझाने की कोशिश की जा रही है कि जो लाइट जो लाइट्स हैं वो उसका उसका स्पीड कभी बदलता नहीं है, वो हर जगह पर वही स्पीड रहता है। ये क्वेश्चन आपके पेपर में दो हज़ार इक्कीस के आसपास भी पूछा गया कि ब्रह्मांड में हम ब्रह्मांड की चीज़ों को समझने के लिए, दूरियों को समझने के लिए लाइट ईयर वगैरह का यूज़ क्यों करते हैं, ये प्रकाश का यूज़ क्यों करते हैं। तो सीधी बात, क्योंकि प्रकाश हर मीडियम में वही रहता है, वो अपनी अस्तित्व को नहीं बदलता है। ठीक है, यहाँ पर कुछ चीज़ें समझाई जा रही हैं, मास और ग्रेविटी की वजह से वो बेंड तो भले हो जाता है लेकिन स्पीड वो चेंज नहीं करता। इस पिक्चर में कुछ ऐसा समझाने की कोशिश की गई है। और आइंस्टाइन ने भी बोला था कि light bend due to effect of gravity.
ओके, बट ये नहीं बोला था कि स्पीड चेंज हो जाती है। असल में होता क्या है ligo detector में, जब एक्सपेरिमेंट आपको दिखेगा तो यहाँ दिखेगा कि अगर जो दो पॉइंट्स के बीच में जो लाइट है, है ना, अगर, अगर दो पॉइंट्स है ना, if the space between two points stretches, दो दो पॉइंट्स के बीच में अगर जो डिस्टेंस होता है स्ट्रेच कर जाता है और फैल जाता है, तो याद रखिएगा लाइट जो है वो लंबी है। Light would take longer to go from one point to another point. यहाँ लाइट अधिक समय लेता है एक जगह से दूसरी जगह चलने में। और वहीं पर दो स्पेस के बीच जो होता है स्क्वीज कर जाता है, यानी और कम हो जाती है डिस्टेंस, स्ट्रेच फैलना नहीं, फैलने का उल्टा यहाँ पे चिपक जाना टाइप का स्क्वीजेस होता है। तो यहाँ समझ में आता है कि light would take less time to go back the two points. ये कंसेप्ट्स है जो इंटरफेरोमेट्री के सिद्धांत पर आधारित है और इसी बेसिस पर हम लोग ग्रेविटेशनल वेव को डिटेक्ट करने की कोशिश करते हैं। अब जरा यहाँ पे मैं समझाता हूँ working of LIGO. Working of LIGO के लिए आपको दिखाता हूँ कि ती-, लगभग हजारों किलोमीटर की डिस्टेंस पर लीगो ऑब्जर्वेटरी लगाए गए। जैसे अभी मैंने बोला हैनफोर्ड, वाशिंगटन और लिविंगस्टन लुसियाना 3000 से अधिक किलोमीटर, तो हज़ार से ज़्यादा है ही है। ओके, और यहाँ पर आपको बताऊँ एल शेप के टनल्स बनाए गए हैं, ये भी आपने देख लिया है, अभी आपको पिक्चर मैंने दिखाया था एल शेप के होते हैं। और यहाँ लाइट्स बीम को दिया जाता है, लेजर लाइट बीम को दिया जाता है, जिसको स्प्लिट करके दो डायरेक्शन में भेजा जाता है, जो इस पिक्चर में आपको दिखा सकता हूँ। देखिए थोड़ा सा आपको लीगो के ऑब्जर्वेशन दिखाता हूँ। आपको यहाँ एक लेजर सोर्स ऑफ लाइट है जहाँ से लेजर लाइट भेजी जाती है। यहाँ पर एक बीम स्प्लिटर है। बीम स्प्लिटर क्या करता है, जो लेजर लाइट आ रही है हंड्रेड परसेंट वाली, उसको स्प्लिट कर देगा। इधर मान लीजिए फिफ्टी परसेंट इधर कर देगा, फिफ्टी परसेंट इधर कर देगा। ये बीम स्प्लिटर हो गया। ये मिरर से रिफ्लेक्ट होगा, मिरर से रिफ्लेक्ट होगा, रिफ्लेक्ट होकर जब लौटेगा ये और जब ये लौटेगा ये, तो दोनों एट द सेम पॉइंट्स पर मिलेंगे। ये वाला और ये वाला एट द सेम पॉइंट में मिलेगा। और यहाँ पर होगा एक डिटेक्टर। ये डिटेक्टर क्या करेगा, इसको डिटेक्ट करने की कोशिश करेगा इसके वेव्स को। ओके, ये एक नॉर्मल सिचुएशन में आपको देखो, ये वाला वेव्स इसका कर्व देखिए और ये वा, ये वाले वेव्स का कर्व देखिए, ये जा रहा है, ये वाले वेव्स का कर्व देखिए, ये आ रहा है। तो जितना अप उतना डाउन, जितना अप जितना डाउन, दोनों मिलाकर यहाँ पर कोई सिग्नल नहीं है क्योंकि इसी के सिग्नल्स और वेव्स इसमें आ रहे हैं। लेकिन जैसे ही यहाँ पर क्या होगा आप देखिएगा, जैसे ही यहाँ पर ग्रेविटेशनल वेव आएंगे, जैसे यहाँ पर ग्रेविटेशनल वेव, ग्रेविटेशनल वेव वही ब्रह्मांड की किसी घटना से ग्रेविटेशनल वेव जनित होते हैं, वो ग्रेविटेशनल वेव इन जगहों से जब होकर गुजरेंगे, देखिए वो भी स्पीड ऑफ लाइट से जाते हैं। यहाँ लेजर भी आप स्पीड ऑफ लाइट से ही एक लेजर लाइट आप भेज रहे हैं, तो वहां लेजर ऑफ लाइट क्या करता है, इस वाले आर्म्स में या इस वाले आर्म्स में क्या करता है, एक जगह आपको क्या करेगा, स्ट्रेच करेगा, एक जगह आपको स्क्वीज करेगा। इसका मतलब सीधा होता है कि यहाँ पर कुछ एक्स्ट्रा वेव्स हैं जिनका इफेक्ट देखा जा रहा है। और यहाँ पर आपको जो डिटेक्टर्स होंगे, जो लाइट डिटेक्टर्स हैं, वहाँ पर कुछ सिग्नल्स बदले हुए नजर आएंगे जो पहले इस तरह आते थे ना। अब देखिए ये आपका अपना वेव्स है जो लेजर लाइट आप भेज रहे हैं, ये आपका एक्स्ट्रा ग्रेविटेशनल वेव है, तो मिलाकर यहाँ पर सिग्नल का पता चल जाता है। ये डिटेक्टर ही ऐसा है जो इस तरह के कर्व और इंस्ट्रूमेंट्स को लेकर रखता है, वो ग्राफ और कर्व के थ्रू उन चीज़ों का ऑब्जर्वेशन कर देता है। पता है जो ऑब्जर्वेशन आपको लिविंगस्टन में मिलेगा ना, लुसियाना में, सेम आपको वही हैनफोर्ड वाशिंगटन में भी मिलेगा।
ओके, और ये ध्यान रखिएगा, ये स्पेस टाइम फैब्रिक जो होता है, स्पेस टाइम फैब्रिक जो होता है, जो आइंस्टाइन ने बोला था, वो स्ट्रेच हो जाता है किसी वन डायरेक्शन में, और अगर एक डायरेक्शन में स्ट्रेच हो जाता है तो अनदर डायरेक्शन क्या हो जाता है, वो स्क्वीज हो जाता है, जिसके बेसिस पे जानने की कोशिश की जाती है। ओके, ये सारे के सारे इन्फॉर्मेशन से जो एक्सपेरिमेंट है मैंने आपको बेसिक तरीके से समझा दिया और अंतरिक्ष स्पेस टाइम को समझाने का प्रयास करता है। सो उम्मीद करता हूँ ये टॉपिक आपको समझ में आया होगा। बहुत ही सिंपल तरीके से मैंने चीज़ों को आपको समझाने की कोशिश की है। ये भी बता चुका हूँ 20 से अधिक बार ग्रेविटेशन वेव डिटेक्ट हो चुके हैं। इस पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम से जुड़े रहें, T dot M E oblique Ravi U P S C underscore Unacademy में आपको सारे पीडीएफ मिल जाएंगे। मेरा Unacademy पर प्रोफाइल है Unacademy dot com oblique at the rate of Ravi P Agrahari two zero one zero. यहाँ पर आपको मेरी सारी की सारी क्लासेस मिल जाती है। मेरा कोड RAVIUPSC है। जब भी आप किसी कोर्स को ज्वाइन करते हैं, RAVIUPSC कोड को यूज़ करने पर अतिरिक्त फीस में 10% तक डिस्काउंट मिल जाता है। अगस्त 19 के बाद से ये कोर्स के प्राइसेस हाइक होने जा रहे हैं। अभी आप कॉम्बो Subscription में जो भी छूट है वो ले सकते हैं। दस हज़ार रुपये एक्स्ट्रा तक आपको छूट मिल जाता है। कॉम्बो का मतलब होता है कि आप जीएस और ऑप्शनल दोनों साथ लेते हैं तो। और अभी UPSC कोड पर आपको अतिरिक्त दस परसेंट की छूट दी जाती है। अगर किसी तरह का डाउट है तो आप दिए गए नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। UPSC CSE के नोट्स 2.0 अपडेटेड हैं। कंप्रीहेंसिव कवरेज UPSC मेंस PYQs के साथ कंटेम्प्रेरी इश्यूज के जोड़ते हुए नोट्स अपडेट किए गए हैं। UPSC CSE का अगला बैच 18 अगस्त से स्टार्ट हो रहा है, इसे मिस ना करें। यह बैच बाइलिंगुअल और इंग्लिश दोनों ही माध्यमों में है। Unacademy आपको zero percent E M I facility भी देता है, लोन फैसिलिटी भी देता है। किसी को फाइनेंशियल क्रंच है तो आप इसका फायदा भी उठा सकते हैं। UPSC CSE super comeback 2023 के लिए जितने स्टूडेंट एस्पिरेंट्स इंटरेस्टेड हैं, आपको ये टेस्ट जरूर देना चाहिए। 21 अगस्त को 11 बजे इसे Enroll जरूर करें। RAVIUPSC कोड को यूज़ कर इसे Enroll करें और यहाँ पर आपको बहुत सारे स्कॉलरशिप जीतने का मौका भी मिलता है। Unacademy Prayaas 2022 offline mains mock test आपको ऑर्गेनाइज करा रहा है 22 से 25 अगस्त 9 बजे से 5 बजे तक, एज लाइक UPSC शेड्यूल। आप इसे जल्दी से जल्दी Enroll करें। Enroll करने के लिए RAVIUPSC कोड को यूज़ करें। ये टेस्ट आपको दिल्ली, जयपुर और लखनऊ सेंटर पर ऑर्गेनाइज हो रहा है। ऑप्शनल कार्निवल में आप जुड़कर Unacademy से ऑप्शनल की मदद भी ले सकते हैं। किसी भी तरह की हेल्प के लिए कॉन्टैक्ट नंबर पर संपर्क करें। मेरे कोर्सेज science tech एनवायरनमेंट के और साथ साथ एग्रीकल्चर भी आपको मेरे कोर्सेज में मिल जाएगा। मुझे सुनने के लिए आप प्लस कोर्सेज में मुझे RAVIUPSC कोड के साथ ज्वाइन करें। अगर आप मुझसे बात करना चाहते हैं, किसी तरह के आपके डाउट्स और कोई क्वेरीज है तो आप मुझे दिए गए नंबर पर डायरेक्ट कॉल कर मुझसे संपर्क कर सकते हैं। सो थैंक यू एवरीवन। इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। पीडीएफ को जाकर आप टेलीग्राम ग्रुप से ले लीजिएगा। धन्यवाद। अगले लेसन में आपके साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक अपना ख्याल रखें, स्वस्थ रहें, खुश रहें, मस्त रहें, मुस्कुराते रहें। जय हिंद।